Gujarat के कई जिलों में भी बाढ़ और बारिश का कहर देखा जा रहा है। राज्य के लिए अगले 2 दिन तक बारिश की वार्निंग को जारी किया गया है।
गुजरात में बारिश का कहर देखने को मिल रहा है। यहाँ कई जिलों में जारी मूसलाधार बारिश के कारण जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है। इस बीच वलसाड से एक वीडियो सामने आया है, जिसमें दिख रहा है कि एनडीआरएफ की टीम ने औरंगा नदी के तेज बहाव के बीच पेड़ पर चढ़े एक शख्स को बचाया और सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। नवसारी से सामने आई ड्रोन वीडियो में दिख रहा है कि भारी बारिश के कारण पूर्णा नदी में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। मौसम विभाग के अलर्ट को देखते हुए जिला कलेक्टर ने लोगों को अलर्ट रहने की अपील की है। गुजरात के सरदार सरोवर डैम का जलस्तर बढ़ने से नर्मदा नदी में पानी छोड़ा गया है। पानी बढ़ने के कारण बांध के 15 गेट खोल दिए गए हैं। बांध से पानी छोड़े जाने के बाद गुजरात के भरूच और वडोदरा में नर्मदा किनारे बसे गांव को अलर्ट किया गया है। वहीं सूरत में भारी बारिश की वजह से शहर के कई हिस्सों में जल भराव जैसे हालात देखने को मिले कि मांडवी स्टेट हाई से सामने आई तस्वीरों में देखा जा सकता है कि गाड़ियां पानी के बीच से गुजर रही हैं।
और अगली तस्वीर आपको अहमदाबाद से दिखाने जा रहे हैं। अहमदाबाद के इसमें लगातार बारिश हो रही है। अहमदाबाद शहर में बारिश की वजह से अहमदाबाद के ज्यादातर इलाके जलमग्न हैं। <clears throat> सड़कें बारिश के पानी से लबालब भरी हैं, जिससे गाड़ियों को की रफ्तार पर ब्रेक लग गया है। लोगों के घरों में बारिश का पानी भर गया है। लोगों का घरों से निकलना मुहाल हो गया है। मौसम विभाग का कहना है कि अहमदाबाद में अगले कुछ दिनों तक मध्यम से भारी बारिश होती रहेगी। देखिए तस्वीरें, किस तरह का सैलाब का सितम है। ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं ये सड़कों का इलाका है, रिहायशी इलाके हैं जहां पूरी तरह से ये भर चुके हैं। भारी बारिश हुई है अहमदाबाद में, अभी भी बारिश हो रही है जो जानकारी हमें मिल रही है, लेकिन गुजरात के ज्यादातर इलाके इस वक्त बारिश की चपेट में हैं।
और देखिए इस बीच एक और बड़ी खबर, गुजरात में बाढ़ पर एक्शन में है गृह मंत्री अमित शाह। गुजरात के सीएम और गृह मंत्री से बात की है गुजरात के हालात को लेकर। सीएम भूपेंद्र पटेल, हर्ष सांघवी से हालात की पूरी जानकारी खुद गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से ली गई। तो गुजरात की अलग अलग तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहां पर हालात काफी ज्यादा खराब है बाढ़ बारिश को लेकर, और इसको लेकर गृह मंत्री अमित शाह एक्शन में उन्होंने गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल से बात की और इसके साथ साथ हर्ष सांघवी से पूरे हालात की जो जानकारी है वो ली गई है। और इसके अलावा केंद्र से हर संभव मदद का भरोसा भी गृह मंत्री की तरफ से दिया गया है इस बातचीत में।
और इसके अलावा गुजरात के मोरबी में देर रात एक ट्रैक्टर ट्रॉली नदी में गिर गई। ट्रैक्टर ट्रॉली में 17 लोग सवार थे। बड़ा हादसा हुआ है। स्थानीय लोगों और प्रशासन की मुस्तैदी से 10 लोगों की जान तो बचाई गई है, लेकिन 7 लोग अभी लापता बताए जा रहे हैं। उनकी तलाश जारी है। रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। रेस्क्यू ऑपरेशन में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें लगाई गई हैं। स्थानीय पुलिस भी लोगों की तलाश में जुटी हुई है।
लेकिन अब तक 7 लोग मिल नहीं पाए हैं। 17 लोग नदी में गिर गए थे और उसके बाद 10 लोगों को तो बचा लिया गया, 7 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं जिनकी तलाश जारी है।
और इधर गुजरात के दाहोद में कल से भारी बारिश का दौर जारी है। बारिश की वजह से दाहोद का उमरिया डैम ओवरफ्लो हो रहा है। इस सीजन में पहली बार उमरिया डैम ओवरफ्लो हुआ है, जिसे देखने के लिए दूर दूर से लोग भी आ रहे हैं। लोगों का कहना है कि इस बार बारिश काफी ज्यादा हुई है, इसलिए खेती के लिए पानी की कमी नहीं होने वाली है। तो ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें इस वक्त आपके सामने दाहोद की है, जहां पर उमरिया डैम ओवरफ्लो हुआ है। और ये बता दें कि सीजन में पहली बार ऐसा हुआ है जब उमरिया डैम ओवरफ्लो हुआ और उसको देखने के लिए दूर दूर से लोग भी आ रहे हैं।
और अब बात मध्य प्रदेश की कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में बारिश और बाढ़ के चलते कई जिलों में हालात खराब हैं। लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
तस्वीरें मध्य प्रदेश के रायसेन की हैं, जहां मुरिलकला पाली गांव में तेज बहाव के दौरान नदी पार करना एक युवक को महंगा पड़ा। वीडियो में दिख रहा है कि उफनती नदी पार करते समय 3 युवक बाइक के साथ बह गए। अच्छी बात ये थी कि हादसे के वक्त वहां कुछ स्थानीय लोग मौजूद थे। सभी ने तुरंत पानी में कूदकर तीनों युवकों की जान बचाई और बहती बाइक को भी बाहर निकाला। भारी बारिश के चलते रायसेन में नदियों का जलस्तर बढ़ा हुआ है। करीब 2 फीट से ऊंचाई तक ज्यादा पानी पुलिया और सड़क पर आ गया। राजगढ़ से भी रायसेन जैसी ही तस्वीरें सामने आई हैं, जिनमें दिख रहा है कि दूधी नदी के पुल पर पानी होने के बावजूद बाइक सवार पुलिया पार करने की कोशिश कर रहे थे, तभी पानी के तेज बहाव के बीच युवक अपना संतुलन खो बैठे। तीसरी तस्वीर मध्य प्रदेश के अलीराजपुर से सामने आई है, जहां राक्सा नदी में बाढ़ आ चुकी है। वीडियो में दिख रहा है कि पानी की चपेट में एक गाय बह गई। गाय ने पहले पानी से बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन पानी के तेज बहाव ने उसकी बचने की कोशिश को नाकाम कर दिया और वो पानी के तेज बहाव के साथ बह गई।
और वहीं अगर नॉर्थ ईस्ट की बात की जाए तो त्रिपुरा में विनाशकारी बाढ़ ने हाहाकार मचा रखा है। बाढ़ पीड़ितों के रेस्क्यू ऑपरेशन में एयरफोर्स भी जुटी हुई है।
त्रिपुरा में मूसलाधार बारिश की वजह से कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। नदियां खतरे के निशान को पार कर गई हैं। हजारों लोग बाढ़ के कहर के चलते परेशान हैं। हालात को देखते हुए एयरफोर्स भी राहत बचाव कार्य में जुटी है। त्रिपुरा के गोमती जिले में एयरफोर्स ने राहत अभियान चलाया। Mi-17 विमान के जरिए राहत सामग्री पहुंचाई गई। मौसम के कहर से हजारों लोग विस्थापित हुए हैं। हेलीकॉप्टरों के जरिए वायुसेना प्रभावित इलाकों में NDRF की टीमें खाद्य सामग्री पहुंचा रही है। त्रिपुरा में नदियों का जलस्तर काफी बढ़ा हुआ है, जिसके चलते गोमती, दक्षिण त्रिपुरा, उनाकोटी और पश्चिम त्रिपुरा जिले गंभीर रूप से प्रभावित हुए हैं। राज्य के कई जिलों में बाढ़ की वजह से फसलों को भारी नुकसान हुआ है। हालात को देखते हुए राज्य भर में सैकड़ों राहत शिविर बनाए गए हैं। राज्य सरकार ने बाढ़ से अब तक प्रदेश में 15,000 करोड़ के नुकसान का अनुमान जताया है।
अधिकारियों के मुताबिक बाढ़ के कारण अब तक 20 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि करीब 1.25 लाख लोगों ने राहत शिविरों में शरण ली है।
और अगर चीन की बात करें तो चीन में कई शहर इस समय भारी बारिश, बाढ़ और प्रकृति का कहर झेलने को मजबूर हैं। गांसू प्रांत में आई बाढ़ ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है।
तस्वीरें चीन उत्तर पश्चिमी प्रांत की हैं, जहां भारी बारिश के बाद गांसू प्रांत और निग्जिया ऑटोनोमस रीजन में भारी बारिश की वजह से बाढ़ आ गई। गांसू प्रांत के जिनचांग शहर में खराब मौसम के कारण 2 लोगों की मौत हो गई। साथ ही शहर के कुछ सड़कों पर जल भराव हो गया है, जिससे आवाजाही प्रभावित है। चीन के गांसू प्रांत के निचले इलाकों में जल जमाव की वजह से लोग रास्तों पर फंसे नजर आए। कई जगहों पर लोग पानी में फंसी अपनी कारों को धक्का लगाते दिखे। गांसू प्रांत के प्राधिकरण का कहना है कि बचाव बलों को जल निकासी और राहत के लिए भेजा गया है और बाढ़ के नुकसान का आकलन किया जा रहा है। चीन के सरकारी चैनल के मुताबिक गांसू प्रांत के कुछ हिस्सों में पिछले 24 घंटों में 200 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश दर्ज की गई। चीन के राष्ट्रीय आपदा निवारण और राहत आयोग ने भी बाढ़ को लेकर एक्शन लिया है। पिछले 2 महीनों में चीन में बाढ़ और भूस्खलन से 150 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है।
और वहीं इंडोनेशिया में लगातार हो रही भारी बारिश के चलते आई बाढ़ ने कहर बरपा दिया है। देश के आपदा प्रबंधन एजेंसी ने लोगों को अलर्ट रहने की चेतावनी दी है।
इंडोनेशिया में आई भीषण बाढ़ ने देश में जमकर तबाही मचाई है। इंडोनेशिया में लगातार हो रही भारी बारिश के चलते लोग काफी परेशान हैं। इंडोनेशिया के नॉर्थ मालुकू प्रांत में बाढ़ के कहर की तस्वीरें सामने आई हैं। बाढ़ के कारण अब तक 10 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि कई लोग घायल हो गए हैं। इंडोनेशिया की आपदा प्रबंधन एजेंसी ने अगले कुछ दिनों में भारी बारिश होने का पूर्वानुमान जताया है। साथ ही स्थानीय लोगों को सतर्क रहने की चेतावनी दी है। एजेंसी ने अपील की है कि लोग अलर्ट रहें और बाढ़ के संबंध में अधिकारियों के निर्देशों का पालन करें। वहीं बाढ़ में टेनेट शहर में 10 घर बुरी तरह तबाह हो गए हैं। लोगों के लिए राहत और बचाव कार्य जारी है। आपदा एजेंसी के मुताबिक पीड़ितों को निकालने में मदद के लिए एक टीम तैनात की गई है। बचाव एजेंसी भी लगातार मौके पर तैनात है। लैंडस्लाइड और बाढ़ के पानी में बहे मलबे से पीड़ितों को निकालने का काम जारी है।
और देखिए, नई यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी कि यूपीएस को लेकर केंद्र की मंजूरी के बाद राज्यों ने भी इसे लागू करना शुरू कर दिया और कल महाराष्ट्र कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी।
यूनिफाइड पेंशन स्कीम को केंद्र सरकार के बाद महाराष्ट्र की शिंदे सरकार ने मंजूरी दे दी है। इससे पहले मुंबई में कैबिनेट बैठक में शामिल होने के लिए राज्य सरकार के कई नेता मुंबई में स्थित सह्याद्री गेस्ट हाउस पहुंचे। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, राज्य सरकार में मंत्री छगन भुजबल, दीपक केसरकर, मंगल प्रभात लोढ़ा, अदिति तटकरे समेत कई नेता पहुंचे। बैठक में यूपीएस पर मोहर लगी, जिसके बाद अब महाराष्ट्र में इसे लागू किया जाएगा। एक नजर डालें कि आखिर क्या है यूनिफाइड पेंशन स्कीम। योजना 1 अप्रैल 2025 से लागू की जाएगी। यूपीएस के तहत कर्मचारियों को सुनिश्चित पेंशन, पारिवारिक पेंशन और न्यूनतम पेंशन की गारंटी दी गई है। यूनिफाइड पेंशन स्कीम में 25 वर्ष या उससे अधिक की सेवा करने वाले कर्मचारी को उसके अंतिम कार्य वर्ष के 12 महीनों के औसत मूल वेतन की 50% राशि बतौर पेंशन दी जाएगी। वहीं 10 से 25 वर्षों के बीच सेवा देने वाले कर्मचारियों को अनुपात के आधार पर पेंशन की राशि दी जाएगी। यूपीएस में पेंशन की राशि की महंगाई दर के साथ और सेवानिवृत्ति के साथ ग्रेच्युटी के अलावा एक सुनिश्चित राशि के भुगतान की व्यवस्था की गई है।
और केंद्र सरकार की ओर से यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस को मंजूरी दिए जाने के बाद सियासत भी गर्मा गई है। कांग्रेस ने ये मोदी सरकार का यू टर्न करार दिया है।
केंद्र सरकार की ओर से यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस को मंजूरी दिए जाने के बाद सियासत कांग्रेस आक्रामक मोड में है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि यूपीएस में यू का मतलब है मोदी सरकार का यू टर्न। 4 जून के बाद जनता की शक्ति प्रधानमंत्री की सत्ता के अहंकार पर हावी हो गई है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और इंडक्शन का बजट में रोल बैक किया। वक्फ विधेयक को संयुक्त संसदीय समिति को भेजा। प्रसारण विधेयक और लेटरल एंट्री को वापस लिया। खबरों में यह भी कहा गया है कि हम जवाबदेही सुनिश्चित करते रहेंगे और 140 करोड़ भारतीयों को इस निरंकुश सरकार से बचाएंगे। यूपीएस को लेकर कांग्रेस में बखेड़ा खड़ा है। Rahul Gandhi के करीबी प्रवीण चक्रवर्ती, जो प्रोफेशनल कांग्रेस और डेटा विभाग के अध्यक्ष हैं, उन्होंने यूपीएस स्कीम का स्वागत किया है। अपने सोशल मीडिया संदेश में कहा है कि यूपीएस पर केंद्र का फैसला विवेकपूर्ण और स्वागत योग्य है। ऐसे में प्रवीण और खड़गे की बातों पर गौर करें तो कांग्रेस यूपीएस के साथ है या विरोध में, स्टैंड ही नहीं ले पाई है।
और वहीं बीजेपी ने पेंशन पर केंद्र की नई स्कीम को कल्याणकारी बताया है। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि इससे 23 लाख भारत सरकार के कर्मचारियों को 50% फिक्स्ड पेंशन मिलेगी। उन्होंने Rahul पर चिट पॉलिटिक्स का भी आरोप लगाया।
कांग्रेस पार्टी ने पिछले 2 साल से ओल्ड पेंशन स्कीम को एक बहुत बड़ा तूफान बनाया था भारत की राजनीति में। Rahul Gandhi से सवाल नंबर 1, आपकी सरकार ने हिमाचल में अभी तक ओल्ड पेंशन स्कीम लागू किया क्या?
आपने कर्नाटक के चुनाव में बहुत चालाकी कर दी। वहां क्या कहा आपने कि हम 2006 के पहले के जो कर्मचारी हैं उन्हीं के बारे में करेंगे। उनकी संख्या कितनी है? सिर्फ 13,000। समझे आप? चुनाव हुआ लास्ट ईयर और देंगे खाली 6 के पहले रिटायर होने वाले कर्मचारियों को। तेलंगाना में तो मैंने सुना है कि वहां हल्के से कहा गया। और अभी जो 24 के लोकसभा का चुनाव हुआ उसमें तो मैनिफेस्टो में मेंशन करने की भी शर्म नहीं बची।
और आपको एक बड़ी खबर बता दें, कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस में सीट बंटवारे पर पेच बरकरार है, सूत्र ये बता रहे हैं। और विवाद सुलझाने के लिए एक बड़ा फैसला ये लिया गया कि कांग्रेस के 4 बड़े नेता श्रीनगर के लिए रवाना हो चुके हैं। केसी वेणुगोपाल, सलमान खुर्शीद श्रीनगर रवाना हुए हैं। इसके अलावा पवन खेड़ा, भरत सोलंकी भी श्रीनगर के लिए रवाना हो चुके हैं। कल पहले चरण के नामांकन का आखिरी दिन है और उससे पहले ये एक महत्वपूर्ण वर्जिश होगी कि कैसे सीट बंटवारे को लेकर सहमति दोनों दलों में, कांग्रेस में और नेशनल कॉन्फ्रेंस में बन जाए, लेकिन पेच बरकरार है। हमारे साथ हमारे सहयोगी कुमार विक्रांत इस वक्त और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। कुमार, समस्या कहां आ रही है, कहां पर दिक्कतें हैं और जिसे सुलझाने की कोशिश होगी सीट बंटवारे मुद्दे पर?
जी देखिए, सीटों की संख्या से ज्यादा कौन कौन सी सीटें हों और कहाँ की सीटें हों, यानी कि जो घाटी की सीटें हैं, वैली की सीटें हैं, वहां पर कांग्रेस सीटें चाह रही है। पहले चरण में 4 से 6 सीटें कांग्रेस चाहती है, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस का मानना है कि कांग्रेस को जम्मू रीजन में सीटें ज्यादा लड़नी चाहिए, घाटी में वो कम से कम सीटें देना चाहती है। ऐसे में कुछ सीटों को लेकर विवाद है। Rahul Gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे जब श्रीनगर गए थे, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला से मुलाकात की थी, तो एक ब्रॉड खाका तैयार हो गया था, लेकिन उसके बाद भी जब पेच फंसा रहा तो सलमान खुर्शीद और प्रभारी भरत सोलंकी दिल्ली से गए, एक राउंड की बातचीत हुई, लेकिन उनको बैरंग वापस लौटना पड़ा, अंतिम फैसला नहीं हो पाया। ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे और Rahul Gandhi ने तय किया कि उनके सबसे करीबी संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल सलमान खुर्शीद, पवन खेड़ा और भरत सोलंकी के साथ जाएं और इस मामले को सुलझाएं, क्योंकि कल पहले चरण के नामांकन का आखिरी दिन है। कांग्रेस पार्टी ने केंद्रीय चुनाव समिति के जरिए नाम भी तय कर रही है, लेकिन अब तक एक भी उम्मीदवार की घोषणा नहीं हो पाई है। ऐसे में बड़ा दिलचस्प होगा कि आज दोपहर तक क्या नतीजे सामने आते हैं, मामला सुलझता है या फिर मामला उलझ जाता है।
जी, शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस जिसने अलायंस का ऐलान किया है, गठबंधन का ऐलान किया है विधानसभा चुनाव को लेकर भी, अब कुछ सीटों पर जो पेच है इसको सुलझाने की कोशिश की जा रही है। इस बीच अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी जम्मू कश्मीर के उम्मीदवारों की पहली सूची आज जारी करेगी और सूची में पहले चरण की सीटों के उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया जाएगा। खबर आप देखिए।
पीएम मोदी की मौजूदगी में कल रात बीजेपी मुख्यालय में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता में करीब 1.5 घंटे चली इस बैठक में 50 से ज्यादा सीटों पर बीजेपी के उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा के बाद मोहर लगी। इसमें जम्मू क्षेत्र की 43 में से 2-3 सीटों को छोड़कर सभी सीटों पर उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर दिए गए। कश्मीर घाटी की भी 47 सीटों में से लगभग 10 से ज्यादा सीटों पर उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए गए हैं। बताया जाता है कि बैठक में जम्मू क्षेत्र के कुछ पुराने और बड़े चेहरों के टिकट कटे हैं। कुछ नए चेहरों को भी विधानसभा चुनाव में उतारने पर मोहर लगी है। नामों के ऐलान के साथ ही आज से ही बीजेपी के उम्मीदवार अपना नामांकन भी दाखिल करना शुरू करेंगे, जिसमें बीजेपी के चुनाव प्रभारी जी किशन रेड्डी और राम माधव भी शामिल होंगे। बीजेपी जम्मू कश्मीर की 90 विधानसभा में 60 से 70 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी, किसी राजनीतिक दल के साथ गठबंधन नहीं करेगी। बीजेपी कश्मीर घाटी के जिन विधानसभा सीटों पर चुनाव नहीं लड़ेगी, उन सीटों पर मजबूत निर्दलीय उम्मीदवारों का समर्थन करेगी।
और बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने कल पार्टी के अहम बैठक बुलाई है। बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा और इसके अलावा पार्टी के राष्ट्रीय एजेंडे और उपचुनाव की रणनीति पर चर्चा होगी।
बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती ने 27 अगस्त को पार्टी कार्यालय में बैठक बुलाई है। बैठक में मायावती को फिर से पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना जाएगा। इससे पहले वो 2019 में अध्यक्ष बनी थी। बैठक में शामिल होने के लिए देश भर से पार्टी के वरिष्ठ नेता लखनऊ पहुंच रहे हैं। बैठक के दौरान चुनाव के साथ साथ पार्टी अपना एजेंडा भी तय करेगी। इससे पहले मायावती ने कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बारे में सोशल मीडिया के जरिए कहा कि प्रयागराज में संविधान सम्मान समारोह करने वाली कांग्रेस पार्टी को बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुयायी कभी माफ नहीं करेंगे। कांग्रेस ने संविधान के मुख्य निर्माता बाबा साहेब को उनके जीते जी और उनके देहांत के बाद भी भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया। उनके मुताबिक बाबा साहब के अभियान को गति देने वाले कांशीराम के देहांत होने पर भी कांग्रेस ने केंद्र में अपनी सरकार के रहते उनके सम्मान में एक दिन का भी राष्ट्रीय शोक घोषित नहीं किया और न ही समाजवादी पार्टी ने प्रदेश में राजकीय शोक घोषित किया। इनकी ऐसी सोच, चाल, चरित्र से जरूर सजग रहना चाहिए।
और देखिए इस बीच एक और बड़ी खबर, मायावती का कांग्रेस पर बड़ा हमला। जातीय जनगणना को लेकर सवाल पूछा गया, क्या जातीय जनगणना के बाद कांग्रेस एससी एसटी ओबीसी का हक दिला पाएगी? एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर पर कांग्रेस आखिर चुप क्यों है?
वहीं यूपी की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। समाजवादी पार्टी के सांसद अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत प्रसाद पर मिल्कीपुर विधानसभा सीट पर भरोसा जताया गया है।
समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव मिल्कीपुर उपचुनाव को लेकर अपने सांसद अवधेश प्रसाद पर भरोसा जताया है। लोकसभा चुनाव के बाद उनके बेहद करीब आए अवधेश प्रसाद के कहने पर अखिलेश ने उनके बेटे अजीत प्रसाद को टिकट दिया है। आपको बता दें कि मिल्कीपुर सीट अवधेश के सांसद बन जाने के बाद खाली हो गई थी। अवधेश ही मिल्कीपुर सुरक्षित सीट से विधायक थे। वे चाहते थे कि उनका बेटा ही चुनाव लड़े। पार्टी के कई नेता इसके खिलाफ थे। वे परिवारवाद के नाम पर अवधेश के बेटे का विरोध कर रहे थे। बताया जाता है कि टिकट तय करने के लिए अखिलेश यादव ने लखनऊ में समाजवादी पार्टी के नेताओं की मीटिंग बुलाई थी। 2 घंटे तक चली बैठक के बाद अजीत प्रसाद का नाम तय हुआ। बीएसपी ने मिल्कीपुर विधानसभा उपचुनाव के लिए रामगोपाल कोरी को अपना उम्मीदवार बनाया है। इस बीच यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पिछले 10 दिनों में 3 बार मिल्कीपुर का दौरा कर चुके हैं। उपचुनाव के लिए सीएम योगी ही इस सीट के प्रभारी हैं। कहा जा रहा है कि मिल्कीपुर सीट पर जीत के साथ बीजेपी लोकसभा चुनाव में फैजाबाद की हार का हिसाब बराबर करना चाहती है।
और देखिए इस बीच पूर्व विधायक अनंत सिंह के जेडीयू में लौटने की अटकलें बहुत तेज हो गई हैं। कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के बाद राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ गई हैं। आप देखिए खबर।
पूर्व विधायक और बाहुबली नेता अनंत सिंह कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने मुख्यमंत्री आवास पहुंचे। मुलाकात की ये तस्वीरें सामने आई हैं। नीतीश कुमार के साथ अनंत सिंह के अलावा कई और लोग तस्वीरों में दिख रहे हैं। इन तस्वीरों के कई मायने निकाले जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान भी अनंत सिंह ने जेडीयू उम्मीदवार ललन सिंह की काफी मदद की थी, इसलिए अब अनंत सिंह के जेल से बाहर आने के बाद से ही उनके जेडीयू के साथ वापस आने की सियासी कयास लगाए जा रहे हैं। मीडिया वालों ने मुलाकात के बाद उन्हें बाहर निकलने पर रोका। अनंत सिंह ने बात भी की, क्या कहा सुनिए।
क्षेत्र घूमने के लिए गए थे, जनता कुछ काम बताए तो वह आए थे काम के, हमको काम कर दीजिए।
अनंत सिंह और नीतीश कुमार की मुलाकात पर तेजस्वी के बयान को लेकर मीडिया ने सवाल किए।
अब जो काम हमको पूछा बता दिए, सब अगड़ बगड़ हमसे होगा।
बहुत दिन बाद मिले, क्या बोले नीतीश जी? बहुत दिन बाद मिले हैं, बहुत दिन बाद मिले। सीएम नीतीश कुमार क्या बोले हैं?
काम से गए हैं, बोले कि काम हो जाएगा।
और दिल्ली में विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लग गया है। आम आदमी पार्टी के 5 पार्षद बीजेपी में शामिल हो गए।
बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और रामवीर विधूड़ी समेत कई नेताओं की मौजूदगी में कल आम आदमी पार्टी के 5 वार्ड पार्षदों ने बीजेपी का दामन थाम लिया। इनमें वार्ड नंबर 28 के रामचंद्र, वार्ड नंबर 30 के पवन सहरावत, मंजू निर्मल, वार्ड नंबर 180 सुगंधा विधूड़ी, वार्ड नंबर 178 और ममता पवन वार्ड नंबर 177 की पार्षद शामिल हैं। आम आदमी पार्टी ने दावा किया है कि नेताओं के पाला बदलने के पीछे की वजह एजेंसी का डर है। माना जा रहा है कि इस बदलाव का सीधा असर जल्दी होने वाले एमसीडी की स्टैंडिंग कमेटी चुनाव पर पड़ेगा।
मेयर के चुनाव होने, फिर विधानसभा चुनाव, लग रहा है इससे कुछ फर्क पड़ेगा?
ये है कि सहानुभूति मिलेगी हमको लोगों की, लोग ये बात समझेंगे कि देखिए इनके बेचारे नेता को जेल में बंद कर दिया, इनके तमाम नेताओं को बंद कर दिया, इनको पार्टी का ऑफिस छीन लिया, इनकी सरकार के ऊपर रोज़ हमले कर रहे हैं, इनके ऊपर रोज़ इंक्वायरियाँ कर रहे हैं और अब जो है इनके विधायक तोड़ रहे हैं, इनके पार्षद तोड़ रहे हैं, तो जनता हमारे साथ आएगी।
जानकारी के अनुसार एक साथ आपके 5 पार्षदों का बीजेपी में शामिल होना आपके लिए बड़ा नुकसान है। इससे नगर निगम में बीजेपी पार्षदों की संख्या बढ़ेगी।
और वहीं कोलकाता रेप और मर्डर मामले की बात की जाए तो वित्तीय गड़बड़ियों को लेकर डॉक्टर संदीप घोष के आवास पर सीबीआई की छापेमारी करीब 13 घंटे तक चली है। संदीप घोष और अस्पताल से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले में सीबीआई ने एफआईआर को दर्ज किया है।
कोलकाता में आरजीकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष सहित वित्तीय अनियमितताओं में शामिल संदिग्धों के ठिकाने पर सीबीआई जांच जारी है। सीबीआई ने मामले में दर्ज एफआईआर में आरजीकर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष के अलावा हावड़ा की कंपनी तारा ट्रेडर्स, कोलकाता के ईशान कैफे और मेसर्स खामा लोहा का नाम भी दर्ज है। ये केस पश्चिम बंगाल के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के स्पेशल सेक्रेटरी देवाल कुमार घोष की शिकायत पर दर्ज किया गया। सभी आरोपियों के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम, साजिश और धोखाधड़ी के तहत दर्ज हुई है। सभी के खिलाफ आपराधिक साजिश और लोक सेवकों से संबंधित अपराध की धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया है। सीबीआई की टीम कल सुबह ही पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष के आवास पर पहुंची, लेकिन संदीप घोष ने 1.5 घंटे बाद घर का दरवाजा खोला। सीबीआई ने संदीप घोष, पूर्व एमएसवीपी संजय वशिष्ठ और 13 लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की। सीबीआई अधिकारियों ने रविवार सुबह 8 बजे से संदीप घोष से उनके घर पर पूछताछ की और करीब 13 घंटे की जांच के बाद सीबीआई टीम पूर्व प्रिंसिपल के घर से निकली।
बात कोलकाता केस की। कोलकाता केस में सीबीआई जांच पर टीएमसी ने सवाल उठाए हैं। टीएमसी नेताओं ने क्या कुछ कहा है, आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में।
टीएमसी ने कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में हुई ट्रेनी महिला डॉक्टर के रेप और हत्या की सीबीआई जांच पर सवाल उठाए हैं। टीएमसी नेता कुणाल घोष ने आरोप लगाया कि सीबीआई अब तक मामले में एक नई गिरफ्तारी नहीं कर सकी है। आखिर सीबीआई क्या कर रही है?
ये इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, उसके ऊपर कमेंट नहीं करना है। ये तो शायद ये कौन केस में, शायद वो करप्शन वाला केस में, लेकिन पहले क्वेश्चन यही है जो वो आरजी कर का जो रेप केस है, मर्डर केस है, वो तो तुरंत सॉल्व होना चाहिए। एक अरेस्ट वो भी कलकत्ता पुलिस ने किया है, सीबीआई क्या कर रहा है?
वहीं टीएमसी सांसद सायोनी घोष ने भी जांच में देरी को लेकर सीबीआई की विश्वसनीयता और क्षमता पर सवाल उठाए हैं।
Even we want justice. आज 12 दिन हो गया है, सीबीआई को नया कुछ मिला नहीं है और सीबीआई के कन्विक्शन रेट को लेके हमारे मन में भी बहुत सारे सवाल है। हमें पता नहीं कि आगे जाके ये कार्रवाई कितने दिन चलेगी और फाइनली जाके जस्टिस मिलेगा या नहीं मिलेगा।
कोलकाता रेप मर्डर केस के आरोपी संजय रॉय का भी पॉलीग्राफ टेस्ट करा लिया गया है। सीबीआई की सीएफएसएल की टीम ने कुल मिलाकर 7 लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट को करवाया।
लेडी डॉक्टर रेप और मर्डर केस के आरोपी संजय रॉय ने साइकोलॉजिकल टेस्ट में जो कबूल किया उसकी सच्चाई की पुष्टि करने के लिए सीबीआई की टीम ने कोलकाता के प्रेसिडेंस जेल जाकर कल मुख्य आरोपी संजय रॉय का झूठ पकड़ने वाली मशीन से सामना करवाया। इसके बाद सीबीआई की टीम संजय रॉय के साइकोलॉजिकल टेस्ट की रिपोर्ट से पॉलीग्राफ टेस्ट की रिपोर्ट का मिलन करवाएगी। इसी के आधार पर पता चल पाएगा कि इन दोनों टेस्ट रिपोर्ट में आरोपी संजय रॉय ने सीबीआई के सवालों का कितना सही जवाब दिया है। पूर्व principal Sandeep Ghosh, trainee doctor, intern, civic volunteer समेत कुल 7 लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट हुए हैं। इससे पहले आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष का भी पॉलीग्राफी टेस्ट किया जा चुका है। सीबीआई अधिकारियों के मुताबिक मामले को लेकर संदीप घोष ने जो बयान दिए हैं उनकी क्रॉस चेकिंग के लिए घोष का पॉलीग्राफ टेस्ट किया गया। सीबीआई ने 10 पुलिस अधिकारियों और सिविक वॉलंटियर सहित 15 से ज्यादा लोगों से पूछताछ भी की है।
और कोलकाता केस की सीबीआई जांच को लेकर इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, संदीप घोष के करीबी संजय वशिष्ठ पर शिकंजा कस गया है। सीबीआई ने आज वशिष्ठ को पूछताछ के लिए बुलाया है। आरजीकर अस्पताल के पूर्व हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े स्टाफ संजय वशिष्ठ को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। आरजीकर अस्पताल में पीड़िता की मृत्यु के बाद जिन लोगों का अस्पताल से ट्रांसफर किया गया था उसमें संजय वशिष्ठ भी शामिल था। कुमार कुंदन और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। कुमार, कौन है ये संजय वशिष्ठ और क्या बताया जा रहा है, इस केस से जुड़े क्या सवाल पूछे जा सकते हैं?
देखिए, संजय वशिष्ठ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा हुआ शख्स है और दो तरह के इस पे आरोप है। एक तो फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज का जो आरोप संदीप बोस पे लगाया गया है, उसमें भी इसका नाम आ रहा है कि इसने भी कई सारे डॉक्यूमेंट्स को फॉर्ज करने में संदीप घोष का साथ दिया, पहली बात। दूसरी बात, जो पीड़िता की मौत हुई थी उस मौत के बाद बताया जा रहा है कि संदीप घोष ने जो सुबह में एक बैठक की थी अस्पताल प्रशासन के साथ, उसमें से यह शख्स भी शामिल था और यह बैठक इसलिए की गई थी कि आगे नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। निश्चित रूप से पुलिस को आने में, पुलिस को बताने में काफी देर की गई। 10 बजे के आसपास पुलिस आई है, जबकि ये सारा घटना देर मतलब रात ही हो चुका था। तो ऐसी आशंका जाहिर की जा रही है कि अगर कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है तो वो इसको भी पता हो सकती है। शायद यही वजह है कि इसको पूछताछ के लिए बुलाया गया है।
जी शुक्रिया आपका कुमार, बड़ी जानकारी कुमार कुंदन बता रहे हैं कि संजय वशिष्ठ से पूछताछ होगी और इसमें जो वित्तीय गड़बड़ियां हैं जिसके आरोप लग रहे हैं उसको लेकर सच्चाई सामने आ पाएगी।
वॉर जोन से एक बड़ी खबर आ रही है। रूस के सारातोव में यूक्रेन की तरफ से बड़ा हमला किया गया है। ड्रोन से एक रिहायशी इमारत पर यह हमला किया गया। सारातोव की सबसे ऊंची इमारत, हमले में आधी इमारत को बड़ा नुकसान पहुंचा है। हमले में एक महिला बुरी तरह से घायल हो गई है। तो यह एक बड़ा हमला जो कि यूक्रेन की तरफ से किया गया ड्रोन के जरिए। ये हमला एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, ताजा तस्वीरें रूस के सारातोव की तस्वीरें, जहां पर यूक्रेन ने इस बड़े हमले को अंजाम दिया है। ड्रोन से एक रिहायशी इमारत को टारगेट पर लिया और जो ड्रोन अटैक किया गया, ये देखिए आप किस तरह से ये ड्रोन जाकर सीधे इस इमारत से टकरा जाता है। सारातोव की सबसे ऊंची इमारत है जिस पर यह अटैक किया गया। हमले में आधी इमारत को बड़ा नुकसान पहुंचा है। हमले में एक महिला भी बुरी तरह से जख्मी हो गई है, जो जानकारी सामने आ रही है। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीर इस वक्त आपके सामने। यूक्रेन की तरफ से हमलों को बहुत तेज कर दिया गया, खासतौर पर कुर्स्क में जिस तरह से कामयाबी मिली है इसके बाद से यूक्रेनी सेना का मनोबल काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है और उसके बाद से ही लगातार बड़े हमलों को अंजाम दिया जा रहा है। ये ताजा तस्वीर, ताजा खबर आपको बता रहे हैं रूस के सारातोव की, जहां पर यूक्रेन की तरफ से इस हमले को अंजाम दिया गया। एरो के जरिए हम आपको दिखा रहे हैं वो इमारत और कहां पर जाकर ये ड्रोन टकराया है। ये देखिए कैसे ये ड्रोन आता है, एक बार फिर से आप देखिए, ये देखिए ये ड्रोन आता है और इसके बाद ये जाकर इस इमारत से टकरा जाता है और एक बड़ा धमाका, एक बड़ा धमाका और बारूदी गुबार इस इमारत से उठता हुआ नजर आ रहा है। और जानकारी ये सामने आ रही है, अपडेट यह है कि अब दो लोग घायल होने की जो जानकारी है मिल रही है, रिहायशी इमारत ही है और इसमें दो लोग घायल हो गए। दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं इस हमले से जुड़ी हुई।
तो ये बहुत बड़ा अटैक किया गया है यूक्रेन की तरफ से रूस के इस इलाके में और ये देखिए किस तरह बिल्डिंग को नुकसान पहुंचा है। ऐसा लग रहा है यहीं पर ही अटैक हुआ है, एक बड़ा अटैक हुआ है, रिहायशी बिल्डिंग पर ड्रोन अटैक हुआ है, दो लोग घायल हुए हैं जो जानकारी मिल रही है इस वक्त। सारातोव जगह है, सबसे ऊंची इमारत जो आप देख रहे हैं और ये देखिए कैसे ये प्लेन आता है, ये ड्रोन आता है, एयरक्राफ्ट आता है और ये अचानक से इस बिल्डिंग पर भिड़ंत हो जाती है। इसकी एक बड़ा अटैक था, सोची समझी प्लानिंग के साथ अटैक किया गया।
दो तस्वीर इस वक्त आपके सामने, एक तरफ आप देख पा रहे हैं वो ड्रोन किस तरह से आकर टकराता और दूसरी तरफ वो इमारत जिसका हाल हो गया। मनीष झा इस वक्त हमारे साथ जुड़े। मनीष, इस हमले को लेकर और क्या जानकारी मिल पा रही है?
देखिए, एक और हमला यूक्रेन की तरफ से किया गया है। अभी पिछले हफ्ते हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से मॉस्को में ड्रोन अटैक हुए थे और अब सारातोव में ड्रोन अटैक। तो यूक्रेन की तरफ से लगातार रूस पर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है और जाहिर है कि रूस का रिएक्शन अब इस मामले को लेकर फिर देखने को मिलेगा। पिछले दिनों इस बात की काफी आशंका जताई जा रही
जी
थी। हालांकि आज सुबह देखें तो जिस तरह से कीव में लगातार एयर सायरन बज रहे थे, तो माना ऐसा जा रहा है कि रूस की तरफ से अब यूक्रेन के लगातार हो रहे हमले का जवाबी हमला कभी भी देखने को मिल सकता है। हाँ, ये अलग बात है कि इस वक्त रूस की जो प्राथमिकता है वो है कि कुर्स्क में जो यूक्रेन के सैनिक मौजूद हैं उसको किस तरीके से वहां से खत्म किया जाए, उन्हें निकाला जाए। लेकिन इस बीच में यूक्रेन की तरफ से न केवल कुर्स्क या उसके आसपास के इलाके में, बल्कि उससे बाहर के भी दूसरे इलाके, चाहे वो मॉस्को से लेकर रोस्तोव तक का मामला हो या फिर सारातोव का, हर जगह लगातार यूक्रेन की तरफ से अटैक हो रहे हैं।
जी
और जिसकी वजह से अगर आप देखें तो जो तस्वीरें हैं वो भयावह तस्वीरें
जी अच्छा मनीष, एक
बिल्कुल,
देखने को मिल रही हैं।
बात बताइए, क्योंकि ये सारातोव की सबसे ऊंची इमारत है और यहां पर आकर ये ड्रोन टकराया है, दो लोगों के घायल होने की खबर आ रही है, क्या जो कैजुअलिटीज है उसकी संख्या बढ़ सकती है, क्या ये माना जाए?
लेकिन मनीष
बिल्कुल, देखिए इस वक्त इंतजार है कि जो लोकल अथॉरिटी है वो क्या कह रही है कि इसमें कितने लोग इसकी चपेट में आए हैं और इसमें कैजुअलिटी कितनी हो सकती हुई है। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि कैजुअलिटी काफी बढ़ भी सकती है। और ये पहला मामला होगा जब इस तरीके का अटैक, अब तक यूक्रेन की तरफ से जो अटैक देखने को मिला है वो ज्यादातर ऑयल डिपो या फिर एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पर अटैक हुआ, लेकिन इस तरह के हाई राइज बिल्डिंग पर अटैक का ये पहला मामला होगा। अब बीते साल हमने देखा था जब मॉस्को में ड्रोन को जब मार गिराया गया था, उस वक्त ड्रोन का मलबा कुछ रेसिडेंशियल इलाके में गिरा था।
जी
लेकिन इस बार जिस तरह का अटैक हुआ है ये अपने आप में बीते 2.5 साल में।
जी मनीष, अगर आप थोड़ा और विस्तार से बता पाएं, ये जो सारातोव का इलाका है जो कि रूस में आता है, वो किस तरह का इलाका है और कैसे इतना एक्सेस मिल गया एक यूक्रेनी ड्रोन को कि वो सीधा रिहायशी इमारत में आकर भिड़ंत हो जाती है या पर यहाँ आकर अटैक कर देता है? ये कैसा इलाका है, क्योंकि बहुत बड़ा अटैक है और रूस में ऐसा पहली बार अटैक हुआ है जो यूक्रेन की तरफ से किया गया।
बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक रूस का यूक्रेन का के हमलों का जो फोकस था वो रूस यूक्रेन सीमा पर मौजूद जो दूसरे और शहर थे वो सब थे। लेकिन यूक्रेन की तरफ से जो ये हमला किया गया है ये हमला एकदम अप्रत्याशित है, क्योंकि इसका कोई मिलिट्री टारगेट से लेना देना नहीं है। अगर आप देखें कि अभी तक चाहे क्रीमिया हो, रोस्तोव हो, बेलगोरोद हो, कुर्स्क हो, ब्रायांस्क हो या फिर मॉस्को हो और सेंट पीटर्सबर्ग हो, अब तक के जो हमले हुए हैं वो मुख्य तौर पर इन इलाकों में हुए हैं। लेकिन इस तरीके के हमले ने ये बताने की कोशिश की है कि जो अब यूक्रेन का टारगेट है, हालांकि देखने की बात होगी कि यूक्रेन के ड्रोन कैसे वहां तक पहुंच गए, क्योंकि अब तक हमने ये भी देखा कि बहुत सारे यूक्रेनियन ड्रोन रूसी टेरिटरी से लॉन्च किए जाते हैं और फिर वो अपने टारगेट की तरफ बढ़ते हैं।
जी जी बिल्कुल मनीष, आप इस वक्त हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि इस वक्त देखिए ये दो तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं टीवी स्क्रीन पर। जिस तरह का हमला जिस तरह का हमला आज हुआ है रूस में, वो हमला बिल्कुल वैसा है जो साल 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला किया गया था, 9/11 का हमला। ये देखिए तस्वीर इस वक्त आपके सामने। फर्क यह है कि उस वक्त दो जहाज आकर टकराए थे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की इमारत से, और आज ये ड्रोन है जो कि यूक्रेनी सेना का ड्रोन आकर टकराया है सीधे। और ये सबसे बड़ी बात यह है कि ये सबसे ऊंची इमारत है सारातोव की। ये तस्वीर इस वक्त आपको हम दिखा रहे हैं। अभी तक की कैजुअलिटीज की बात करें तो दो लोगों के, जिसमें एक महिला भी शामिल है, उनके घायल होने की खबर मिल पा रही है। लेकिन ये बहुत बड़ा हमला जो यूक्रेन की तरफ से किया गया सारातोव में। ये तीन तस्वीरें इसके बाद आपके सामने इस इमारत से धुआं उठता हुआ नजर आ रहा है। ये देखिए किस तरह से ये ड्रोन है जो कि घातक ड्रोन है, अटैक ड्रोन है, जिसका इस्तेमाल किया गया यूक्रेन की तरफ से और सीधा टारगेट पर लिया गया एक रिहायशी, एक रेजिडेंशियल इमारत को। और यह इमारत यूक्रेन को ही पता थी कि सबसे ऊंची इमारत है, ऐसे बड़ी संख्या में लोग इसके अंदर मौजूद हैं और इसके बाद इस हमले को अंजाम दिया गया। मनीष इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनीष, ये वैसा ही हमला जिस तरह से 9/11 का हमला किया गया था साल 2001 में, और यूक्रेन को भी जाहिर सी बात है पता होगा कि रिहायशी इमारत है, सबसे ऊंची इमारत है और बड़ा नुकसान हो सकता है।
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये जो अटैक है सारातोव का, वो एक सिविलियन बिल्डिंग को टारगेट किया गया है। यहाँ पर कोई मिलिट्री एसेट्स नहीं है। ऐसी स्थिति में निश्चित तौर पर मुझे लगता है कि इसकी काफी निंदा भी होगी और यूक्रेन के इस हमले के बाद रूस की तरफ से बहुत तीखा रिएक्शन देखने को मिल सकता है। जहां तक निश्चित तौर पर अगर आप देखें, कंपेयर करें अगर आप कि जिस तरह से 9/11 की घटना थी, जो कि दोनों में एक हाई राइज बिल्डिंग की समानता है, लेकिन हाँ 9/11 एक बड़ा हमला था।
जी
9/11 हमले के बाद हमने देखा कि उसमें 3000 से अधिक लोग उस बिल्डिंग में जो मौजूद थे वो मारे गए। किस तरह से दो ट्विन टावर ध्वस्त हो गया था और उसके अलावा चूंकि उसमें एक दो सिविलियन एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल हुआ था, तो इस वजह से अगर आप देखें तो जरूर उसके जैसा मिलता जुलता है, लेकिन 9/11 की विभीषिका हमने देखी और उसके बाद के उसका असर पड़ा, किस तरह से अफगानिस्तान में फिर अटैक किया गया अमेरिका की तरफ से।
बिल्कुल
लेकिन हाँ, यूक्रेन की तरफ से इस तरह के हमले पहले नहीं होते थे, अब हो रहे हैं।
जी
और अब होने के बाद यूक्रेन के खिलाफ कैसा रिस्पॉन्स होगा, क्योंकि अभी भी जानकारी यही आ रही है कि रूस की तरफ से भी पलटवार शुरू हो गया है।
जी
मनीष, इसमें कुछ लोग घायल हुए हैं, जो जानकारी इस वक्त मिल रही है, अपडेट मिल रहा है, कुछ लोग घायल हुए हैं क्योंकि रिहायशी इलाका है, लोग अपने घरों में होंगे और अचानक से ही अटैक हो जाता है।
अभी थोड़ी देर पहले
क्या कुछ इसके बारे में डिटेल्स मिल पा रही हैं?
बिल्कुल देखिए, इस वक्त सबसे बड़ी बात यह है कि ये बताया जा रहा है कि वहां पर जो सिविलियन अथॉरिटी है वो पहुंचकर वहां रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है और इंतजार किया जा रहा है कि वहां से कितने कैजुअलिटी कितनी हुई है, कितने लोग मारे गए हैं, कितने लोग घायल हुए हैं। लेकिन सारातोव की इस घटना के बाद निश्चित तौर पर रूस में खास करके इस बात को लेकर काफी दबाव बनेगा कि अब यूक्रेन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मॉस्को से लेकर सारातोव तक लगातार यूक्रेन काफी हमलावर दिख रहा है, काफी आक्रामक दिख रहा है। अभी कुर्स्क में सेना मौजूद है, उसको लेकर ऑलरेडी क्रेमलिन पर, प्रेसिडेंट पुतिन पर काफी प्रेशर बना हुआ था। लेकिन इस बीच ड्रोन के इस हमले से, चूंकि देखिए इसमें कैजुअलिटी से ज्यादा जिस तरीके से इसे अटैक किया गया और जिस तरह से अटैक होने के बाद के जो दृश्य है, ये मुझे लगता है कि बहुत हद तक रूस को प्रोवोक करने के लिए काफी होगा।
बिल्कुल, बहुत ज्यादा खतरनाक और भयानक दृश्य ये देखने को मिल रहे हैं और एक तरह से रूस को प्रोवोक करने की कोशिश की गई है जैसा कि मनीष बता रहे हैं।
और फिर रूस के पास।
लेकिन ये तीन तस्वीरें बताने के लिए काफी है कि कितना भीषण ये अटैक था। आप पहली तस्वीर देखिए जो रूस का सारातोव का इलाका है, हालांकि है बॉर्डर से सटा हुआ इलाका लेकिन रिहायशी इलाका है, यहाँ लोग रह रहे थे और देखिए सबसे ऊंची इमारत पर आकर अटैक किया गया। ये ड्रोन अटैक था, ड्रोन भी कैप्चर हो गया और ये ड्रोन से हमला किया गया। ये गोल घेरे में जो आप देख रहे हैं बीच की तस्वीर, इसमें ड्रोन कैप्चर हो गया है और इसी ड्रोन के जरिए हमला किया गया इस रिहायशी इमारत में। और यूक्रेन से बताया जा रहा है 2300 किलोमीटर की दूरी है ये इस इमारत की जहां पर अटैक किया गया है।